हेलो प्यारे बच्चो कैसे हैं आप बच्चो आज हम आपकी क्लास सिख्स की संस्रीट के सैवन्थ चैप्टर को रीड करेंगे चैप्टर का नाम है बकस्य प्रतिकार है तो चो आज हम इस chapter को read करेंगे आप अपनी book को साथ में लेकर बैठीगा जितने भी difficult word है इसके transcript की हिंदी है बिल्कुल हमने उपर लिख दिया है आपकी सुमिधा के लिए ताकि आपको इनका meaning पता चल जाए जो इसकी हिंदी है बच्चो पहरे की हर पहरे की जो हिंदी है वो नीचे लिखती है हिंदी देखकर भी आप अच्छी तरह से इसको कर सकती है तो बच्चो पार्ट को पढ़ना शुरू करते हैं एक कस्मिन वने श्रगाल है बख है चै निवस्त है समय तो बच्चो एकस्मिन का होता है एक बार, श्रगाले होता है गिदड़ या सियार और बकै बगुला, तो बच्चो इसकी हिंदी विल्कुल नीचे लिखी हुई है, एक वन्न में गिदड़ और बगुला रहते थे, त्योह मितर्ता आसी, उन दोनों में मितर्ता थी, एक दा प्रातय श्रगाले बकम अवदत मितर्त श्वय त्वं म्यास है बोजनम कुरू एक बार सुभए गिदड़ बगुले से बोला है मितर, कल तुम मेरे साथ बोजन करो, अवदत कार्थ होता है बोलना एक दा एक बार प्रातय मतलब सुभए, तो एक बार सुबह गिदर बगुले से बोला कि है मित्र कल तुम मेरे साथ भोजन करो कुरू कारत होता है करो उच्रगाल से निमंत्रल kale ने बकै प्रसंदा अभवतकारत होता है प्रसं का प्रसंद या खुश तो जब श्रगाल ने स्यार ने बगुले को निमंत्रल दिया वोजन के लिए तो बगुला बहुत खुश हुआ अग्रिमे दिने से बोजनाई श्रगालत से निवासम अगच्छत अगले दिन अग्रिमे का अर्थ होता है बच्छो अगले दिन वह बोजन के लिए यहां पर बच्छो वह आएगा बोजन के लिए गीदड के निवास पर जाता है कुटिल सवभाव है श्रगाल है स्थालायाम बकाय है शीरोदनम अयच्छत तो बच्छो स्थालियाम करता है थाली में और शीरोदनम करता है खीड तो कुटिल सभाव वाला जो गीदड था कुटिल सभाव वाला जो गीदड थाली में बगुले के लिए खीर देता है या परोजता है तो आप चितर में देखो बच्छो ये गीदड है सिहार है और ये बगुला है अब गिदर ने क्या किया खीर को थाली में डाल गी आपको पते हैं पक्षी की चोंच से खाता है तो वो थाली में तो फैल गई खीर तो बगुला उसको कैसे खाता तो जो चलाक गिदर था दुर्त गिदर था उसने खीर को थाली में परोस दिया बक्कम अवदत चे मित्र अस्मन पात्रे आवाम अधुना सह्थ खादाव और बगुले से कहता है गिदर बगुले से कहता है हे मित्र इस बर्तन में हम दोनों अब साथ ही खाते हैं अश्मिन का अर्थ होता है इस और पात्रे मतलब बर्तन में हम दोनों ही खाते हैं इस थाली में हम दोनों एक साथ बोजन खाते हैं अब भोजन के समय वगुले की चोँज थाली से बोजन लेने में ऐसमर्थ हुई समर्थ नहीं हो बाई वगुला थाली से बोजन को नहीं खा पाया अथे वके केवलम शीरोदनम अपश्यत इसलिए वगुला केवल खीर को देखता रहा अपश्यत मतलब देखता रहा, खा तो सका नहीं वो, श्रगाले तू सर्वे, शीरोदनम अपश्यत है तो बच्चो जितनी भी खीर थी, श्रगाले मतलब होता है सियर किन्तु कीदड़, यानि सियर सारी खीर को खा गया अब श्यत मतलब खा गया या उसने सारी खीर खा ली, अब अब बच्चारा देखता रहा, अब अगला बच्चो पहरा है श्रगालेन वनचीते बक्य अचिंतियत श्रगालेन मतलब होगा बच्चो सियार और वनचीते मतलब ठगा हुआ और बक्य बगूला अचिंतियत सोचा अब सियार से ठगे जानने के बाद बगुला सोचता है यथा अनेन मियास है व्यवारे क्रत है तथा एहन कपी तेन सह व्यवारिश्यामी एवं चिंत्यत्वा जिस परकार अब बगुला ने सोचा जिस परकार इसके द्वारा मेरे साथ व्यवार किया गया है यानि सियार में जो मेरे साथ व्यवार किया मुझे खाना नहीं दिया और मेरे साथ दुखा दिया मैं बुखा रहा अब उसी परकार उसने सोचा कि जिस परकार उसने मेरे साथ व्यवार किया मैं भी बिल्कुल उसके साथ ही वैसा व्यवार करूगा इस प्रकार सोच कर वैस यार से बोला कि हे मित्र त्वम अपीश वैस सायाम म्या से बोजनम करिश्यसी हे मित्र साय काल यानि शाम को मेरे साथ बोजन करना पकस्य निमंत्रन नेन श्रगाल है प्रसन्य अबवद बगुले के निमंत्रन से सियार प्रसन्न हो गया कि उसको लगा की चलो और मुझे बगुला बोजन के लिए बुला रहा है तो मैं बोजन के लिए जाऊंगा वो फुश हो जाता है यदा श्रगाले साएं पकस्य निवासम भोजनाए अगच्छत तदा बकय संकिन मुखे कल्षे शीरो दनम अगच्छत शाम के समय बगुले ने उसके साथ क्या किया जब सियार शाम को साएं काल बगुले के निवास पर बोजन के लिए गया तब बगुले ने उसे छोटे मुख वाले कलश यानि सुराही में खीर दी आप चितर में देख सकते हैं बच्छो ये बच्छो सियार है गिदड़ है और ये बगुला है अब बगुले से बिलकुल बगला लिया ठीक है अब देखो छोटे मुख वाला बरतन है तो इसमें सियार का मुख कैसे जाएगा वो खीर खाई नहीं पाएगा और बगुला बोजन को एक तंग मुख वाले बरतन में डाल दिया यानि सुराही में डाल दिया और श्रगालम चै अवदत और सियार से बोला क्या बोला मित्र आवां अस्मिन पात्रे सहेव बोजनम कुर्वै जिस तरह से पहले सियार ने उसको कहा था कि आज हम एक साथ एक बरतन में खाना खाएंगे उसी परकार बदला लेने के लिए बगुले ने भी उसको बोला कि हे मित्र हम दोनों इस बरतन में एक साथ बोजन करेंगे बगुले की तो चोंच उस तक पहुँच गई उस सुराही में पहुँच गई बगुला कलश से चोंच के द्वारा खीर खा गया परंग्तू श्रगाल से मुखम कलशे ने प्राविश्यत है लेकि श्रगाल का मुँँ उस कलश की अंदर नहीं गया उस बरतन में नहीं गया ठीक है और स्यार केवर उसे देखता रा इशापूर्वक वो खीर को नहीं खा पाया तो बच्च वो सियार खीर को नहीं खा पाया अतै बकै सर्व शिरोधनम अखादत इसलिए बगुला सारी खीर खा गया श्रगाल यानि सियार केवल इर्शय पूरवक उसे देखता रहा कि वो तो खीर खा रहा है मैं नहीं खा पा रहा हूँ जबकि सियार ने भी तो बगुले का साथ बिल्कुल वैसा ही विवार किया था श्रगाल है बक्यम प्रति व्याद्रशं व्यवारं अक्रोत बकै अपी श्रगालम प्रति ताद्रशं व्यवारं क्रत्वा प्रतिकारं अक्रोत तो बचो गीदड़ ने बगुले के प्रती जैसा व्यवार किया था बगुले ने भी गीदड़ के साथ बिल्कूल वैसा ही व्यवार करके बदला ले लिया ठीक है उक्तमपी और ये भी कहा और कहा भी उसको ये बात कही भी आतम दुर व्यवारस्य फलं भवती तुकदम तस मात ये सद व्यवहरतव्यम मान वेल सुखेशिना और कहा भी गया है अपने दुरा किये गए दुर व्यवार का फल दुख देने वाला होता है हम अगर किसी के साथ अच्छा व्यवार करेंगे तो उसका फल हमें अच्छा मिलेगा और बुरा व्यवार करेंगे तो उसका फल हमें बुरा मिलेगा इसलिए सुख, सुखेशिना कारता है बच्चो सुख चाने वाल, अगर तुम सुख चाते हो तो इसके लिए तुमें सुख देना भी पड़ेगा, इसलिए सुख चाने वाले मनुश्य के द्वारा अच्छा व्यवार किया जाना चाहिए, तो बच्चो आज हमने पार्ट में क सेवंथ चैप्टर को रीड किया है, अगले वीडियो में इसके हम कोश्चन आस्वर करेंगे, तब तक आप इस चैप्टर को अच्छी तरह से रीड करके रखिएगा, हिंदी हमने बिल्कुल नीचे आपको लिख के दे दिये, और इसके जो कटिन शब्दारत है वो भी आदिये हैं, आप वीडियो देखकर अपना वक्त कम्प्रीट कर सकते हैं, थैंक यू, है वगूद डे,